फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Priyanka Creation Official में। आज हम ये छः और सात नंबर लड्डू गोपाल की ड्रेस बनाएँगे। ये हमने शर्ट बनाई है और ये कैप बनाई है। ये बहुत आसान तरीके से बनाई गई है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए इस ड्रेस को बनाना स्टार्ट करते हैं। ड्रेस बनाने के लिए हमने कपड़ा ले लिया है। इसकी चौड़ाई हमने ली है साढ़े चार इंच और इसकी लंबाई हमने ली है पचास इंच। आप इससे कम भी ले सकते हैं इसकी लंबाई। अब यहाँ पर हम ये लेस ले लिए हमने। पहले इस कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर देंगे ऊपर से थोड़ा सा और इसे लेस को यहाँ पर सिल देंगे। इस तरह से लेस को सिलते जाएँगे सारे में। ये लेस हमने सिल ली है। अब हम इसे साइड से इस तरह से फोल्ड करके इसे सिल देंगे। ऐसे हम दूसरी साइड से फोल्ड करके सिल देंगे दूसरी साइड भी। ये हमने इसकी दोनों साइड सिल दी। अब हम यहाँ पर प्लेट्स बनाएँगे इस तरह से। इस तरह से प्लेट्स बनाते जाएँगे। यहाँ पर ही हमने प्लेट्स बना ली। इसकी लंबाई नापेंगे तो ये आएगी साढ़े सात इंच। अब हम यहाँ पर ये कपड़ा लेंगे, इसे इस तरह से फोल्ड करके इसे पीछे की तरफ़ सिल देंगे इस तरह से। ये हमने यहाँ पर सिल दिया। अब हम इसे इस तरह सीधा करेंगे और यहाँ पर डोरी लगा लेंगे और इसे यहाँ पर सिल देंगे इस तरह से फोल्ड करके। चलिए सिल लेते हैं इसे पहले।
हमने यहाँ पर ही सिल लिया। अब यहाँ पर हम ये लेस लगा लेंगे इसके, जहाँ पे सिलाई लगाई थी। इस तरह से लेस लगा लेंगे ऊपर की तरफ़ भी। ये हमने लगा ली। अब हम ये लेस लेंगे। इसकी लंबाई हमने ली बारह इंच। अब हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे बीच में से और इसे यहाँ से इस तरह से करके यहाँ पर बीच इस तरह से बीच में सिल देंगे घेरे के। एकदम बीच में सिलना है। यहाँ पर हमने सिल दिया। और ये हमने प्रेस करके इसे एक साथ कर लिया इसकी प्लेट्स को। अब हमने ये टॉप के लिए कपड़ा लिया, शर्ट के लिए। इसकी लंबाई हमने साढ़े सात इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने चार इंच ली है। डबल कपड़ा है ये हमारा। इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे पहले। अब यहाँ पे डेढ़ इंच ही हम डेढ़ इंच पे स्लीव्स का निशान लगा देंगे और ढाई इंच पे इधर कमर का निशान लगाएँगे। अब इन निशानों को मिला देंगे इस तरह से और यहाँ पर इसे कट कर देंगे। ये हमने कट कर दी। अब हम इसके स्लीव्स को इस तरह से मोड़ देंगे पहले थोड़ा थोड़ा और मोड़ कर यहाँ पे सिल देंगे। ऐसे दूसरा सिलेंगे। अब यहाँ पर हम लेस लगा लेंगे स्लीव्स पे। इसे भी सिल लेंगे।
ये हमने सिल ली। अब इसे इस तरह से एक के ऊपर एक रख के सिलाई लगा देंगे। सिलाई हमें हाफ़ से कम एरिया पे लगानी है। इस तरह से जो हाफ़ से कम एरिया है इसका, उस पर लगा देनी है। ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब यहाँ पर हम इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे पहले और फोल्ड करके सारे में सिल देंगे। जो भी ऊपर पार्ट बचा है उसमें सिलते जाएँगे इस तरह से। इधर से ये फोल्ड करके सिल देंगे इसे। ये हमने सिल दिया यहाँ पर। अब इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और स्लीव्स के पास से सिलते जाएँगे इसे। इसे स्लीव्स के पास से सिल देंगे। यहाँ पर हम डबल सिलाई लगा लेंगे और ऐसे ही हम दूसरी स्लीव्स भी सिल देंगे। ये हमने सिल दी दूसरी स्लीव्स भी। अब हम इसे सीधा करेंगे। और सीधा करके जो इसका ये नीचे वाला पार्ट है, इसे सिलते जाएँगे। पहले फोल्ड करेंगे इस तरह से और फोल्ड करके सिल देंगे इसे यहाँ पर। ये हमने सिल दिया यहाँ पर। अब यहाँ पर हम टिच बटन लगा लेंगे। ये हमने टिच बटन लगा ली, आप चाहें तो यहाँ वेलक्रो टेप भी लगा सकते हैं। अब हम पहले इसकी पगड़ी बनाएँगे, कैप बनाएँगे हम इसकी। कैप बनाने के लिए हमने कपड़ा लिया, इसकी लंबाई हमने ली है बारह इंच और इसकी चौड़ाई हमने ली है चार इंच। अब हम इसे एक तरफ़ से नीचे से फोल्ड कर देंगे, इस तरह से फोल्ड करके एक बार और फोल्ड करेंगे और इसे यहाँ पे सिल देंगे।
ये हमने सिल दिया। अब इसके सीधे वाली तरफ़ सिलाई से थोड़ा सा ऊपर ये लेस लेंगे और लेस को सिल देंगे। सिल दिया। अभी पीछे की तरफ़ जहाँ सिलाई आ रही है वहाँ पे इलास्टिक लगा लेंगे और इलास्टिक खींचते हुए लगाएँगे इस तरीके से। अब इसे यहाँ कट कर देंगे और इसके बाद हम इसे इस तरह से उल्टी तरफ़ से यहाँ पे सिलाई लगाएँगे। यहाँ डबल सिलाई लगा लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ कट कर देंगे। अब हम ऊपर की तरफ़ सुई धागे सिलेंगे इसे। इस तरीके से सिलते जाएँगे। हमने ये नौ टाका कट कर दिया यहाँ पे। अब इसे सीधा कर लिया। ये पकड़, ये कैप कुछ इस तरह से बनकर दिखेगी। ये बनकर रेडी है। ये ये शर्ट और ये घेरा ड्रेस बनकर रेडी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।